नमस्कार भिरिये जनों, आप सब का हमारी चैनल में बहुत बहुत स्वागता है और मैं हूँ आपके साथ आपके अपकी अपनी शुब चिंतक आज हम तीन जुन को आने वाली शनी जन्ती पर बात कर रहे हैं इसके साथ ही धार्मिक परंपराओं के अनसार इस दिन महिलाएं पती की द्रगायों के लिए मट सावित्री की भी पूजा करती हैं जो जातक शनी की दशा जिल रहे हैं उनके लिए शनी जन्ती की पूजा विशेश लाबकारी मानी गई है आईए जानते हैं शनी जन्ती के महतों से जड़ी कुछ से पुरानिक बाते हैं शनी देव को भगवान सूर्या और उनकी पत्नी चाया की संतान माना जाता है वैसे तो नोगरों के प्रिवार में इन्हें सबसे कुरूर ग्रह माना जाता है लेकिन असल में शनी न्याय और कर्मों के देवता हैं यदि आप किसी का बुरा नहीं सोचते हैं और किसी के साथ दोख़दाड़ी नहीं करते हैं और किसी पर कोई जुल्म या अत्याचार नहीं करते हैं यानि किसी के बुरे काम में नहीं है तो आपको शनी से गभराने की आश्क्ता नहीं है। शनी देव बड़े मुनुश्यों को कभी बुरा नहीं करते हैं। जोतिश के अंसार शनी एक ही राशी में 30 महीने तक रहते हैं, तथा मक्कर और कुम राशी के स्वामी माने जाते हैं। शनी की महादशा 19 वर्षणों तक रहती है। शनी की गृतवा कृषन शक्ति पृत्वी से 95 गुणा जादा माने जाती है। माना जाता है कि इसी गुर्टवबल के कारण हमारे अच्छे और बुरे कर्म का लेखा जोगा शनी महाराज के पास पहुंचता रहता है और वह इसी जनम में हमें कर्मों का फल भी देते हैं शाष्टरों में शनी जनती के दिन शनी देव की किर्प्रट प्राप्त करने के लिए कुछ सिद उपाई भी बताये गए हैं जिनके मताबिक ऐसे कुछ कारे हैं जिनों भूल कर भी कभी नहीं करना चाहिए जैसे इस दिन बूल कर भी बाल और नाखुन नहीं काटने चाहिए दरसल शनी जनती के दिन इन कारियों के अशुप प्रभाव के चलते अनिवारे रूप से इनको निशेद सुची में रखा जाता है ऐसी मानता है कि शनी जनती पर बाल और नाखुन काटने से शनी देव रूप जाते हैं जिससे आपको आर्थिक तंगी या उससे जुड़ी समस्यों का सामना करना पड़ सकता है इसके लावा शनी जनती के दिन किसी भी प्रकार के नए कपड़ों की ख्रिदारी करने से भी बचना चाहिए नए कपड़े पहनने से भी इसलिए रोका जाता है शनी देव की पूजा के लिए सबसे पहले नित कर्म से निर्वर्त होने के बाद सनान आदी कर शुद्ध हो जाएं इसके बाद लकड़ी के एक पाटे पर काला बस्तर बिचा कर उस पर शनी देव की मूर्ती फोटो या फिर एक सुपारी ही रखें फिर उसके दोनों और शुद्ध तेल का दीपक जलाएं और धूब बत्ती भी जलाएं इसके बाद शनी देव की उस परतीक सवरूप को पंचा मर्त इतरादी से सिनान करवाना होता है ततपश्चात गुलाल सिंदूर वे काजल लगाने के बाद नीले फूल वे कालिक तिल अर्पित करें इसके साथ ही इमर्ती वे तेल में तले पकवान परसास वरूप अर्पित करें इसके बाद शीफल सहित अन्य फल भी शनी देव को जरूर चढ़ाएं शनी मंतर का जाब भी करें और शनी चालिसा का पाठ भी करें इसके बाद शनी देव की आरती उतारें कुछ बातों का ध्यान भी रखें कि जैसे शनी जन्ती के दिन सूर्य दे से पहले शीव पर सबसों के तेल से मालिश करें फिर सिनान करें इसके लावा मंदिर जाकर शनी देव के दर्शन करने के साथ ही हनुमान जीके भी दर्शन जुरूर करें उस दिन शाष्टरों के निसाल शनी जयंती या शनी पुजाक दिन ब्रहमचरय का पालन अवश्य करना चाहिए ऐसा विधान नियत है अगर संभव हो तो इस दिन किसी यात्रा पर भी जाने से बचें इसके साथ ही किसी जुरूरतमंद गरीब व्यक्ति को अपने हाथ से तेल से बना भोजन कराने से सभी कश्ट दूर होते हैं नया इपरे शनी देव को प्रसंद करने के लिए इस दिन आप गायब कुटों जैसे जीओं को भी तेल से बने पकवान खिला कर पुन्य प्राप्त कर सकते हैं अपने से बड़े भुजूर्गों की सहायता करने में भी लाब होता है शनी देव को अपने पिता से सुर्य देव से कटू रिष्टों के चलते इस दिन सुर्य देव की पूजा नय करने की सला दी जाती है खास बात है हमेशा शनी देव की प्रतिमा या तस्वीर को देखते समें उनकी आंखों में नहीं देखना चाहिए शनी देव को तेल इसलिए चड़ाया जाता है कि पूरानी कथा कि अनसार हनुमान जी शनी देव को लंकापती रावन की कैद से मुक्त कराया था ऐसे में लगातार कैद में रहने से उन्हें काफी पीड़ा हो रही थी, तो हनुमान जी नोंके शीर पर तेल का लेप लगाया, इससे शनी देव को काफी राहत मिली, इसलिए हनुमान जी की पूजा करने से शनी दोर से हो रही पीड़ा से भी शांती मिलती है, तब भी से शनी आँखों में भी ना देखें और विशेश उपाय जो आप अपनी नोकरी से सबंधित करेंगे साइकाल में पीपल के ब्रक्ष के नीचे जाकर पीपल के ब्रक्ष के नीचे चोमखी दीपक जलाएं वहां हनुआन चालिसा का पाठ करें और पीपल की हर तरह से पूजा करें जो चोमखी दीपक है उसमें तेल डाला हुआ है उसमें अपनी उल्टे हाथ की मद्धिमा अंगुली जो है उसको उसमें डुबाई रखना है जब तक आप शनी चालिसा का पाठ करते हैं उसके बाद आप उस चोमखी दीपक को वहां पर जला दें और भगवान से सब्सक्राइब करें और कमेटर बक्स में भी आप जैशीन देव अवेश्या लिखें धन्यवाद